नमस्कार, हमारे सामने एक 27 वर्षीय युवक की कुंडली 26 नवंबर उन्नीस सौ तिरानवे को दस बजकर छब्बीस मिनट पर हुआ है इनका जन्म। इनकी कुंडली धनु लग्न की कुंडली है और इनका चंद्रमा mesh rashi में बैठा हुआ है, यानी लगन के स्वामी बृहस्पति देव हैं। चंद्रमा यहाँ अश्वनी नक्षत्र में है जो कि केतु का नक्षत्र कहलाता है, और अश्वनी नक्षत्र के दूसरे चरण में इनका जन्म हुआ, यानी बच्चे का जन्म मूलों में हुआ और केतु की महादशा जन्म के समय में व्यक्ति को मिली। कुंडली के अंदर चंद्रमा एकमात्र ऐसा ग्रह है जिससे हमें व्यक्ति के जीवन में उसकी मानसिकता, उसका मन, उसका मनोबल, ये सब कुछ देखा जाता है। चंद्रमा मंगल की राशि में होता है तो व्यक्ति के साहस में वृद्धि करता है, लेकिन कभी-कभी ये साहस की वृद्धि जल्दबाजी भी जानी जाती है। जब चंद्रमा यहाँ mesh rashi में, अग्नि तत्व राशि में हो, मंगल की राशि में हो, शनि उसको दृष्टि दे रहा हो और अष्टम भाव का मालिक होकर चंद्रमा पंचम में हो, यानी बुद्धि के द्वारा जल्दबाजी में लिए गए निर्णयों से नुकसान होने का योग कहलाता है। इसलिए जीवन में कभी भी चंद्रमा की दशा अंतर्दशा आए तो आपको अपनी इमोशंस पर, अपने अग्रेशन पर कंट्रोल रखना चाहिए। जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए, क्रोध में आके निर्णय नहीं लेने हैं, बेवजह किसी बात को लेकर चिड़चिड़ाहट या क्रोध नहीं होनी चाहिए। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अभी सितंबर 2023 के बाद आपको चंद्रमा की 10 साल की महादशा शुरू होगी और चंद्रमा जब बुद्धि स्थान में अष्टमेश होके होते हैं तो इसको कहते हैं व्यक्ति अपनी बुद्धि के द्वारा, जल्दबाजी के द्वारा गलत निर्णय लेता है और नुकसान को प्राप्त हो जाता है। तो ये चंद्रमा की दशा आपको जब से आएगी आप अपना ध्यान रखिएगा उस दौरान। <clears throat> बात करते हैं शनि के। शनिदेव आपकी कुंडली में तीसरे घर के मालिक होकर तीसरे ही घर में बैठे हैं। दूसरे और तीसरे के मालिक शनिदेव मूल त्रिकोण राशि में तीसरे घर में हो, अपनी दशा अंतर्दशा के अंदर व्यक्ति को दूर स्थान से जोड़ने में सक्षम है, टूर ट्रैवलिंग्स कराने में सक्षम है, विदेश यात्रा या स्थान परिवर्तन कराने में सक्षम है। उस स्थान परिवर्तन से या उस ट्रैवलिंग से व्यक्ति को फायदा होता है, क्योंकि एक तो बृहस्पति की पंचम दृष्टि शनि पर आती है, यानी आपका बृहस्पति जो लगन का मालिक है वो आपके शनि को फॉलो कर रहा है।
दूसरा, द्वादश भाव का मालिक जो मंगल है, जो बारहवां घर दूर की यात्राओं के लिए जाना जाता है, वो भी शनि को सपोर्ट करता है। इसका मतलब ऐसा व्यक्ति अगर जन्म स्थान से दूर जाए तो वहां जाकर वह तरक्की अवश्य करेगा। शनिदेव तीसरे घर में होते हैं तो व्यक्ति के साहस में वृद्धि करते हैं। अब आप देखिएगा कि बारहवें घर में तीन ग्रह बैठे हैं, मंगल है, सूर्य है, राहु है। मंगल कौन है? पंचम भाव का मालिक द्वादश में पढ़ने के लिए बाहर जाना, पढ़ने के लिए घर से दूर जाना। संभवतः द्वादश भाव है तो विदेश भी जा सकता है। नवम भाव का मालिक सूर्य द्वादश भाव में बैठा है, भाग्य बनाने के लिए बाहर जाना है, भाग्य बनाने के लिए दूर स्थानों से जुड़ना है, वहां से लाभ लेना है। और जब पंचम और नवम दोनों के मालिक कुंडली में एक साथ हों तो ये लक्ष्मी योग होता है। ईश्वरीय कृपा से आपको धन मिलेगा। ये अच्छी एजुकेशन के साथ साथ हायर एजुकेशन का एक कॉम्बिनेशन है। जब तक सूर्य की दशा चलेगी 2023 तक, तब तक आपके जीवन में अच्छी पढ़ाई के योग संकेत बने रहेंगे। आप अपनी शिक्षा का प्रचार करिए, प्रसार करिए, उसको आगे बढ़ाइए। यानी सूर्य की दशा तक इस कुंडली में भाग्य को बनाने के लिए यात्राएं दिखती हैं, फायदा दिखाई देता है, दूर स्थान से जुड़ना दिखाई देता है, सोर्स ऑफ इनकम दिखाई देती है, पढ़ाई दिखाई देती है, क्योंकि सूर्य की दशा अभी भी इनको सितंबर 2023 तक चल रही है। तो ये बारहवें घर में बैठे हुए ग्रह के रिजल्ट हैं। बारहवें में अगर तीन तीन अशुभ ग्रह हो, मंगल, सूर्य, राहु, तो ये थोड़ा विवाह कराने में विलंब देते हैं, इसको मंगल दोष भी कहा जाता है। वैसे स्वराशि का मंगल बारहवें घर में हो तो इसको मंगल दोष बहुत कम कंसीडर करते हैं, लेकिन ये चंद्रमा से भी अष्टम में है, तो अगर लड़की मंगली मिल जाए तो ठीक, लेकिन आप अपने लड़के का प्रचार ना करें कि हमारा लड़का मंगली है। कोई कहे तो उनको बोलना कि मंगल स्वराशि का बैठा है अपनी राशि में, इसलिए मंगल दोष कट जाता है। चलिए बात करते हैं सरस्वती योग की। बुध शुक्र शुक्राचार्य हैं, बुध लॉजिक बुद्धि देने वाले और बृहस्पति बृहस्पति देवाचार्य हैं, विवेक देने वाले हैं। जब ऐसे ग्रह कुंडली में एक साथ हों, केंद्र त्रिकोणों में हों, तो ये सरस्वती योग होता है। सरस्वती योग का मतलब है ईश्वर की कृपा से उनको सद्बुद्धि मिलेगी, ज्ञान मिलेगी। ऐसा व्यक्ति जीवन में अपने बल पर, अपने ज्ञान के बल पर आगे बढ़ता है। सरस्वती योग अच्छी शिक्षा, अच्छी बुद्धि, सद्बुद्धि के लिए भी जाना जाता है।
आपके चंद्रमा को संभालने वाले ये तीनों शुभ ग्रह हैं कि एक चंद्रमा जो शुरुआत में प्रॉब्लमेटिक बताया था, लेकिन जब जब उसको तीन शुभ ग्रह देख रहे हों तो ये क्या करते हैं, जीवन में अगर गलत निर्णय या कुछ होने वाला भी होता है तो उसको ये संभाल जाते हैं। अब बृहस्पति, बुध और शुक्र जब तीन समझदार ग्रह हों तो हो सकता परिवार का कोई व्यक्ति समझा दे, यार दोस्त अच्छा समझा दे, माता पिता अच्छा समझा दें, तो वो इनको हेल्प कर जाते हैं। इसी इसीलिए जो शुभ ग्रह होते हैं वो अच्छे होते हैं। एकादश का मालिक शुक्र एकादश में बैठे और तीन तीन ग्रह वहां संबंधित हो जाएं, चंद्रमा भी उसे देखे, मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम का कॉम्बिनेशन होता है। ये ग्रह अपनी दशा अंतर्दशा में अच्छा पैसा देने में सक्षम है और व्यक्ति जीवन में कभी-कभी दो से तीन साधनों से भी पैसा कमा लेता है। बुध भी देखिए वही है, व्यापार भाव कर्म भाव का मालिक होके बुध बैठा है सोर्स ऑफ इनकम के भाव में, यानी आपके द्वारा किया गया कर्म, आपके द्वारा की गई मेहनत सफल होगी। बृहस्पति भी धन योग में बैठे हैं, धन मालिक के साथ बैठे हैं, यानी आपका शरीर भी लाभ आने में है। ये जो बृहस्पति, बुध और शुक्र का धन योग और राजयोग ग्यारहवें घर में बैठा है, ये घर परिवार से अच्छा सुख सहयोग दिलाने वाला, परिवार से संपत्ति एवं पैतृक संपत्ति दिलाने का भी योग कहलाता है। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा है। तो ये तो था एक हॉरोस्कोप में प्लेनेटरी पोजीशन के कौन से ग्रह कहाँ बैठे हैं, इसका क्या रिजल्ट होना है। केतु भी देखिए शुक्र की ही राशि में है, शुक्र इलेवंथ हाउस में, यानी केतु की दशा में भी गेन ही होगा। नवांश कुंडली में प्लेनेट की पोजीशन और अच्छी हुई, शनि उच्च के हो गए, बृहस्पति यहाँ शुक्र की राशि में थे, यहाँ स्वराशि हो गए, मंगल मित्र की राशि में हो गए हैं, चंद्रमा वहाँ उच्च के हो गए हैं, शुक्र यहाँ मित्र की राशि में हो गए। तो प्लेनेटरी पोजीशन अपने आप में नवांश में बढ़ गई। जब नवांश कुंडली में प्लेनेटरी पोजीशन बढ़ जाती है तो व्यक्ति परिवार से कैसा भी हो, लेकिन वो स्वयं के बल पर जीवन में कुछ संपन्नता हासिल कर लेता है। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा हो गया। सूर्य की महादशा इनको वर्तमान में चल रही है। छह वर्ष की सूर्य की महादशा जीवन में 2017 से 2023 तक चलेगी, सितंबर तक। सूर्य पंचमेश के साथ द्वादश में है। शिक्षा करने के लिए घर से बाहर जाना, घर से दूर रहना या विदेश जाना, ऐसा संभव दिखता है सूर्य की दशा में। अपने भाग्य को बनाने के लिए मेहनत करना, आंखों से संबंधित रोग होना या चश्मा आदि लग जाना भी ऐसी स्थितियों में दिखता है। दूर स्थान से जुड़ना, टूर ट्रैवलिंग्स करना भी ऐसी दशाओं के अंदर होता है। हायर एजुकेशन के लिए विदेश जाना भी अच्छा होता है, क्योंकि ये लक्ष्मी त्रिकोण भी यदि व्यक्ति चाहे तो सोर्स ऑफ इनकम भी इस दशा में कर सकता है।
तो वो सारे कॉम्बिनेशंस इनके चार्ट में मुझे सूर्य की दशा में दिखाई दिए हैं। शनि की दृष्टि भी है, यानी शनि भी इनको सपोर्ट कर रहे हैं, इनको धैर्य प्रदान कर रहे हैं। अभी देखिएगा दशा चल रही है सूर्य में शनि जुलाई 2020 से जुलाई 21, सूर्य द्वादश भाव में, शनि तीसरे में, उसको वापस देखता है, यानी सूर्य शनि में भी कुछ स्थान परिवर्तन होने की संभावनाएं हैं। आपने कहा when is he getting married, how will be his married life and wife. इनकी पत्नी इनके लिए सहयोगी रहेंगी। मैरिड लाइफ वाइज को अगर मैं देखूं तो शुरुआती मैरिड लाइफ में कुछ समस्या आने की संभावना है, लेकिन विवाह विच्छेद, तलाक, सेपरेशन ऐसे कोई कॉम्बिनेशन इस हॉरोस्कोप में नहीं है। पत्नी सहयोगी होगी, पत्नी वर्किंग होगी और साथ में कुछ इनके साथ सहयोग करने वाली अवश्य होगी, या कह सकते हैं खुद अपना कुछ कर्म करेगी। सप्तम भाव का मालिक बुध है, वो पंचम भाव में बैठा है, उसको सूर्य शनि दो ग्रह देख रहे हैं। अब ऐसा कॉम्बिनेशन कभी-कभी मनमर्जी के विवाह को भी दिखाता है, यानी हो सकता है बच्चे को कोई लड़की पसंद आ जाए, वो आपको बताए कि मुझे ये लड़की पसंद है, तो वैसा कॉम्बिनेशन है। बाकी कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं दिखती। गुण मिलान करके विवाह नहीं करें, कुंडली मिलान करके विवाह करें, यानी लड़की की कुंडली में देखें कितना बल है और वो कितना ज़्यादा वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा रहने वाला है। अभी सूर्य की दशा इनको चल रही है और सूर्य की दशा अभी इनकी जो उम्र है वो हो गई 27 वर्ष। सूर्य में चल रहा है शनि, शनि के बाद आएगा बुध। बुध इस कुंडली में यहाँ भी सप्तमेश है, यहाँ भी सप्तमेश है, यानी जुलाई 21 से मई 22 के बीच में एक विवाह से संबंधित कॉम्बिनेशन बनता है कि उस दौरान आपके सामने कोई रिश्ता आ सकता है। तो एक तो शादी का योग वो हो गया है। उसके बाद बुध के बाद केतु की दशा में शादी नहीं होगी, केतु के बाद आएगा शुक्र। शुक्र नेचुरल विवाह का कारक है और यहाँ बैठा भी है, यानी सूर्य शुक्र सितंबर 22 से और सितंबर 23 के बीच, क्योंकि शादी एक ऐसी चीज़ है इनसे संबंधित दशाएं आती रहती हैं, क्योंकि आपको पिछले समय में भी विवाह की दशा गई है, लेकिन उस दौरान या तो आप पढ़ रहे होंगे या कोई जॉब में होंगे या अपने करियर के लिए सोच रहे होंगे, क्योंकि जीवन में विवाह की दशाएं आती जाती रहती हैं। तो उनको उसी हिसाब से मैंने आपको यहाँ बताने का प्रयास किया कि कहाँ कहाँ विवाह से संबंधित स्थितियाँ मुझे मजबूत दिखती हैं। उम्र इनकी हो रही है तो इनको विवाह कर लेना चाहिए, क्योंकि जीवन में कमाना तो हमेशा चलता ही रहेगा। How many children and when, शादी होगी, शादी के बाद बच्चे होंगे। इनकी कुंडली से पुत्र एवं पुत्री दोनों का सुख दिखाई देता है, पर यह नहीं पता लगता कि को पहली संतान पुत्र होगी या दूसरी होगी या तीसरी होगी। कुंडली में संतान देने वाले ग्रह यहाँ मंगल देव हैं, लेकिन सप्तांश कुंडली में ये कॉम्बिनेशंस दिखता है। अधिकतम दो ही संतान का योग दिखता है। बाकी संतान देने वाली जननी यानी पत्नी होती हैं, उनकी कुंडली में ये योग अवश्य देखें कि वो संतान देंगी या नहीं। Tell regarding his career growth and promotion. Career growth and promotion, इन सब के लिए हमें कुंडली में देखना पड़ेगा चंद्रमा को, क्योंकि सूर्य की दशा तक तो इस कुंडली में प्रोफेशनली संघर्ष दिखता है, क्योंकि सूर्य दशमांश कुंडली में द्वादशेश होकर नीच का होकर दूसरे घर में राहु केतु एक्सेस में है। अब चंद्रमा की दशा 2023 से आएगी 10 साल की। पंचम भाव में चंद्रमा तीन शुभ ग्रहों से दृष्ट, यानी जो ग्रह धनयोग और राजयोग बना रहे हैं वो चंद्रमा को देख रहे हैं, या कह लीजिए चंद्रमा से सातवें घर में है। दशमांश में चंद्रमा दशम में है, यानी चंद्रमा की दशा बहुत अच्छी जाएगी। चंद्रमा की दशा से ही मैं कह सकता हूं कि इनका करियर ग्रोथ करेगा, इनके जीवन में प्रमोशन होंगे, इनको अच्छी नौकरी, अच्छी सैलरी मिलेगी। सूर्य की दशा तक तो मैं इतना अच्छा इस कुंडली को नहीं कह सकता, यानी कि हाँ चंद्रमा की दशा बहुत अच्छी जाएगी professionally. Is he going to settle abroad? हाँ, बहुत कुछ दिखाई देता है कि अब एब्रोड सेटल होने के बहुत अच्छे कॉम्बिनेशन अभी भी चल रहे हैं इनके जीवन में। और इनकी कुंडली में तो मैं आपको बता ही चुका कि भैया ऐसे लोग विदेश में जाके काम करें या रहें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। तो अभी भी इनके पास योग हैं, आगामी दो ढाई वर्ष तक अच्छा योग चल रहा है इनके लिए विदेश में जाके काम करने का, सेटल होने का। His relationship with parents, माता पिता के साथ संबंध कैसे रहेंगे? कुंडली में चौथा घर माता जी के लिए, नौवां घर पिताजी के लिए जाना जाता है। वहीं सूर्य पिता का कारक है और चंद्रमा माता के कारक है। दशमांश द्वादशांश कुंडली में देखें तो सूर्य पंचम में है लेकिन चंद्रमा अष्टम में है। अब मैंने दो तीन जगह इस कॉम्बिनेशंस को देखा, यहाँ सूर्य बारहवें घर में पहुंच गया या चंद्रमा यहाँ हुआ। माता पिता से संबंधों की कोई प्रॉब्लम नहीं दिखती, लेकिन माता पिता से दूरी जरूर दिखती है। हो सकता है बच्चा चाहता हो माता पिता को केयर करना, उनके साथ रहना, उनका आदर मान सम्मान करना, लेकिन दूर होने की वजह से वो उन्हें पूरी तरीके से हेल्प नहीं कर पाएगा। लेकिन सहयोग ठीक है, रिलेशनशिप ठीक है। Is he going to study further? मैंने आपको बताया कि जब तक सूर्य की दशा चलेगी तब तक लगातार पढ़ने के योग इनके जीवन में लगे रहेंगे।
और इनकी पढ़ाई जारी रहेगी। शादी के बारे में अगर हम देखें कि भैया अगर सूर्य की दशा में शादी नहीं होती है, बच्चा पढ़ रहा है, नहीं मान रहा, वो कहता नहीं मुझे तो और पढ़ना है या कुछ भी करना है, तो आप ये देखिएगा कि चंद्रमा की दशा जीवन में आएगी, फिर चंद्रमा में चंद्रमा, चंद्रमा में मंगल, यानी फिर ये योग आएगा 2025 और 26 में जाके। तो इस तरीके से मैंने आपको विवाह की दशाएं बताई हैं, आप उसी हिसाब से देख सकते हैं। जब आपको लगे कि आपका बच्चा अब सेटल है, शादी के लायक है, तो आप उसकी शादी कर सकते हैं। कुंडली ओवरऑल ठीक है, जीवन में 2023 तक का संघर्ष अभी बाकी है। उसके बाद जब चंद्रमा की दशा लगेगी, बच्चा जीवन में अच्छी तरक्की करेगा, अच्छी प्रोग्रेस करेगा, क्योंकि चंद्रमा, चंद्रमा के बाद मंगल की दशा आ जाएगी, तो सारी दशाएं जो आगे हैं वो प्रोग्रेसिव और अच्छी हैं। कुंडली में केंद्र भी खाली है, आप देखिएगा केंद्र स्थान में कोई ग्रह नहीं। जब भी ऐसे कॉम्बिनेशंस होते हैं तब भी ये कॉम्बिनेशंस घर से दूर ले जाते हैं बच्चे को। तो चलिए, ये तो था हॉरोस्कोप का एनालिसिस, सवालों के जवाब। मैं कहूँगा कि आप इनको कहिए कि एक पुखराज रतन पहने, इनके लिए लग्नेश है इनका बृहस्पति, वो एकादश भाव में है और यहाँ भी लग्नेश होके लगन में बैठा है, यानी बृहस्पति का सपोर्ट होना इनको ज़रूरी है। पुखराज रतन पहनना इनके लिए ज़रूरी है। वो इनको आप राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर में पहनाइएगा, आपको चाहिए तो आप मुझसे प्राप्त कर सकते हैं। तो एक पुखराज रतन इनके लिए अच्छा रहेगा। बाकी इनको कहिएगा पूजा पाठ में मैं इनके लिए सिर्फ एक ही पूजा बताना चाहूँगा, वो है आदित्य हृदय स्तोत्र। भगवान सूर्यदेव का आदित्य हृदय स्तोत्र है, गूगल से यूट्यूब से मिल जाता है, आप उसको देख लीजिए, उसको पढ़ लीजिए। वो संस्कृत में भी मिलेगा, हिंदी में भी मिलेगा। तो वो पढ़ने का प्रयास ये रोजाना करें, उसको ये रोजाना अपनी पूजा में करें, वही इनके जीवन में सबसे बढ़िया पूजा रहने वाली है, एकमात्र पूजा वही है इनके जीवन में। बाकी पुखराज पहने, आगे जीवन इनके लिए बेहतर रहने वाला है। नमस्कार।